Cholesterol और ट्राइग्लिसराइड ये दोनों सबसे बड़े टेररिस्ट हैं। मान लीजिए आज आपने सुना है बहुत बड़े बड़े टेररिस्ट है, लोग बोलते हैं सर ये बहुत बड़ा टेररिस्ट है, हज़ारों लोगों को मारा है। तो ये जो cholesterol भाई है और ये जो ट्राइग्लिसराइड भाई है, बम्बई में ये जो टेररिस्ट या जो डॉन होते हैं उनको भाई बोलते हैं। तो ये cholesterol भाई और ट्राइग्लिसराइड भाई ये दुनिया का सबसे बड़ा टेररिस्ट है। दोनों मिला के इंडिया में करीब करीब 9000 लोगों को हर दिन मारते हैं। ये सारे जान को हम बचा सकते हैं इन दोनों को समझ जाए तो। आपको समझ आ रहा है क्या बोलने की बात कर रहा हूँ? ये दोनों आपके घर के अंदर, आपके किचन के अंदर घुस चुके हैं और आपकी वाइफ से मदद मांग रहे हैं कि इसको मार गिराना है। एक वाइफ मेरे पास आके खूब रोई, सर आपका बोलने का मतलब है मेरे वजह से इनको हार्ट अटैक हुआ है। मैं बोला एग्जैक्टली यही तो बोल रहा हूँ, अगर आप इतना तेल घी नहीं खिलाती, इतना मीट नहीं खिलाती तो हार्ट अटैक होता ही नहीं। तो ये जो हार्ट अटैक हो रहा है इसका मेन कारण है cholesterol एंड ट्राइग्लिसराइड। यही दोनों जमती हैं और यही ब्लॉकेज को बढ़ाते रहती हैं और ये एक दिन पर्दा फट जाता है और हार्ट अटैक हो जाता है, और नहीं तो एंजाइना तकलीफ बढ़ेगी और एक दिन हार्ट अटैक अल्टीमेटली होगी। तो एनीवे ये दोनों को तो समझ आ गया। आपको क्या लगता है ये दोनों गुंडे अकेले हैं, इनकी टीम भी होगी? इनकी टीम भी है और ये टीम के मेंबर्स का नाम आपको बताना चाहता हूँ। एक का नाम है एच डी एल, आपने सुना होगा एच डी एल cholesterol. एक का नाम है एल डी एल, एक का नाम है वी एल डी एल, एक का नाम है वी एल डी एल और एक का नाम है cholesterol H D L ratio, cholesterol H D L ratio. ये छह लोग हैं, इनको हम लोग बोलते हैं लिपिड प्रोफाइल। ये सारे गुंडे लोगों का टीम है और ये सब मिलके लिपिड प्रोफाइल टेस्ट आपने कभी कराया है? हाँ कराया तो पक्का ही होगा। ये लिपिड प्रोफाइल में सारे गुंडों का नाम है और कौन सा गुंडा किस परिमाण में आपके ब्लड में है वो भी बताया होता है। मैंने आपको बोला cholesterol 130 से कम चाहिए, ट्राइग्लिसराइड 100 से कम चाहिए, तब आपकी रिवर्सल की प्रोसेस चलेगी। और इसके बाद है एच डी एल, इसको बोलते हैं गुड cholesterol. आपने ज़रूर सुना होगा गुड cholesterol होता है। ये करता क्या गुड cholesterol? ये ब्लॉकेज में जाती है और ब्लॉकेज को वहाँ से विड्रॉ करके लेके आ जाती है। देखिए इसका मतलब क्या है, ये ब्लॉकेज में गुड cholesterol यहाँ से गया और जाके यहाँ पे घुसा और यहाँ से निकलते वक्त ये थोड़ा सा cholesterol को और पकड़ के लेके आ गया। इसका मतलब क्या है, गुड cholesterol का काम है ब्लॉकेज में जाओ और उसको उठा के cholesterol को निकाल के लेके आओ। तो गुड cholesterol को इसलिए हम लोग एच डी एल को गुड cholesterol बोला जाता है क्योंकि ये गुड काम करती है, ब्लॉकेज को रोकने का काम करता है। तो ये गुड cholesterol बाजार में नहीं मिल जाएगा, 2-4 किलो खरीद लेते हैं अगर हम लोग तो। ये गुड cholesterol बाजार में नहीं मिलता है, ये हमारी बॉडी बनाती है। लोगों की गलत धारणा है, पर्टिकुलर फूड में एचडीएल बढ़ जाती है। पर्टिकुलर फूड में अगर एचडीएल होती तो मैं वो फूड का कंसनट्रेट बना के सबको फ्री में बंटवाता कि सबको ही खाओ एचडीएल, हार्ट अटैक कभी नहीं होगा। पर याद रखिएगा एचडीएल बाहर से आती नहीं है, कोई ऐसी फूड नहीं है जिसमें एचडीएल होता है। एचडीएल हमारा बॉडी बनाता है और वो कब ज़्यादा बनाता है, जब आप हर दिन पैदल चलेंगे। तो अगर आप हर दिन पैदल चलते हैं, स्ट्रेस कम करते हैं, ग्रीन वेजिटेबल खाते हैं, स्मोकिंग बंद करते हैं, तो आपकी एचडीएल बढ़ जाएगी। तो एचडीएल को बढ़ाना है और cholesterol ट्राइग्लिसराइड को कम करना है। एक बात और याद रखिएगा, जो एचडीएल है ये इसके संग cholesterol एचडीएल रेशियो एक माना जाता है। आजकल एचडीएल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है कि इसकी रेशियो कितनी है। रेशियो मतलब ये cholesterol के अनुपात में किस अमाउंट में है। तो आजकल नया रूल हो गया 25% से ज़्यादा रख दीजिए। अगर टोटल cholesterol 100 है तो आपको 25 से ऊपर रखना होगा एचडीएल, तो आप सेफ हैं। अगर 200 है तो आपको 50 के ऊपर रखना होगा। मतलब 25% से ज़्यादा रखेंगे अगर एचडीएल को cholesterol के अनुपात में, तो वो आपके हार्ट को प्रोटेक्शन देगा। तो एचडीएल को बोलते हैं गुड cholesterol. ये हमारे cholesterol की टीम में है पर अच्छा काम करता है। इसके बाद है एलडीएल। एलडीएल को लेके बड़ी कंफ्यूजन है। लोग बोलते हैं एलडीएल इंपॉर्टेंट है। मैं बोला चलो इंपॉर्टेंट है, कौन से खाने में एलडीएल होता है? एलडीएल को डॉक्टर्स लोग को जानने की जरूरत है, पेशेंट को जानने की जरूरत नहीं है। पेशेंट तो cholesterol और ट्राइग्लिसराइड को बंद करे। हाँ, ये दोनों अंदर जाके एलडीएल बनाती है तो ठीक है, एलडीएल बनाए ना, हमें cholesterol की सप्लाई बंद कर देंगे तो एलडीएल ऑटोमेटिक कम हो जाएगा। तो एलडीएल को इंपॉर्टेंस ना दीजिए पेशेंट के हिसाब से, क्योंकि एलडीएल बनेगी cholesterol से ही, तो cholesterol कम करते ही एलडीएल कम हो जाती है, इसलिए एलडीएल को मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देता हूँ। पर फिर भी बोलूँगा एलडीएल 70 से कम हो तो हमारे लिए अच्छा रहेगा। और वीएलडीएल भी याद रखिएगा, ये ट्राइग्लिसराइड का भाई है। VLDL is equal to one fifth of triglyceride. तो याद रखिएगा वीएलडीएल 20 से कम होना चाहिए। तो अपने पास cholesterol 130 से कम, ट्राइग्लिसराइड 100 से कम, एचडीएल 25% से ज़्यादा, मोर देन 25%, एलडीएल 70 और वीएलडीएल 20 और cholesterol एचडीएल रेशियो ये 25% में आई गई। तो याद रखिएगा ये सारे लिपिड प्रोफाइल को आपको पहचान करना बहुत ज़रूरी है। कभी भी लिपिड प्रोफाइल करें, ये नहीं कि डॉक्टर देख लेंगे, अरे डॉक्टर नहीं देखेंगे, आप खुद देखना सीखो। आपको अगर बेस्ट जगह में ला के रखेंगे तब जाके आपका हार्ट अटैक रुकेगा। हर हार्ट का पेशेंट लिपिड प्रोफाइल कराता है, पता ही नहीं लिपिड प्रोफाइल का मतलब क्या है, तो वो मतलब जानना बहुत ज़रूरी है। चलिए अब तो ये लिपिड प्रोफाइल आपको समझ आ गई। अब नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं। ये जो छः लोग हैं, ये जो cholesterol ट्राइग्लिसराइड, ये तो गुंडे हैं ही हैं। छः और गुंडे इनके पास आते हैं और आके बोलते हैं डॉक्टर साहब cholesterol जी हम लोग आपको हेल्प करना चाहते हैं। हेल्प करना चाहते हैं मतलब बोला आप बड़े गुंडे हम छोटे गुंडे हैं, पर आपको हेल्प करना चाहते हैं। बोलते क्यों, क्या चाहिए मुझे, हेल्प नहीं चाहिए। बोला नहीं, आप जो ब्लॉकेज का काम करते हो दस साल में बनाओगे तो हमें साथ रखोगे तो पाँच साल में करवा देंगे। मतलब हम खुद ब्लॉकेज नहीं बनाते हैं पर ब्लॉकेज को बनाने में मदद कर सकते हैं। तो ये कौन से लोग हैं, ये अच्छे गुंडे कौन है? छोटे गुंडे हैं ये, बट ये ब्लॉकेज बनाएँगे नहीं पर ब्लॉकेज बनाने की स्पीड बढ़ा देंगे। ये कौन से लोग हैं? ये छः लोगों को और मिलते हैं। तो ये सेवन नंबर का नाम है हाई बीपी, ब्लड प्रेशर भी ब्लॉकेज बनाने में मदद करता है। आठ नंबर है हाई शुगर, इसको डायबिटीज़ भी बोल सकते हैं हम लोग। और नौ नंबर है स्मोकिंग, स्मोकिंग और इसको हम लोग टोबैको भी बोलते हैं। टोबैको मतलब तंबाकू, कैसे भी ले लो टोबैको। और उसके बाद है दस नंबर हो गया अल्कोहल, और ग्यारह नंबर हो गई आपकी जाके ओबिसिटी। ओबिसिटी मतलब मोटापा, ये भी ब्लॉकेज बनाने में मदद करता है। और एक बारह नंबर हो गया स्ट्रेस। तो ये जो छः लोग हैं, ये छः भी गुंडे हैं, ये छः भी हार्ट के लिए ठीक नहीं है, पर ये लोग डायरेक्टली कुछ काम नहीं करते हैं। ये लोग क्या करते हैं, cholesterol की स्पीड, जैसे आपके ब्लड प्रेशर है तो आपकी ब्लॉकेज की स्पीड और ज़्यादा जल्दी हो जाएगी। आपको हार्ट अटैक होना था आज तो दो साल पहले ही हार्ट अटैक हो जाएगी। अगर ब्लड प्रेशर नहीं है तो भी हार्ट अटैक हो सकता है। लोग मुझे पूछते हैं सर मेरा बीपी नहीं है, मेरा शुगर नहीं है। मैं बोला ठीक है, ये गुंडे कम है पर ये तो दोनों है ही ना, ये दोनों ब्लॉकेज बना रहे थे। अगर शुगर और बीपी होती तो आपकी ब्लॉकेज की स्पीड और ज़्यादा बढ़ जाती, और उसके संग स्मोक करते तो और ज़्यादा बढ़ जाता है, उसके संग अल्कोहल लेते तो और ज़्यादा बढ़ जाता है ब्लॉकेज की स्पीड, उसके संग मोटे हो तो और ज़्यादा, उसके संग स्ट्रेस हो तो और ज़्यादा। मतलब ये जो छः रीजंस हैं, ये ब्लॉकेज खुद नहीं बनाती है, ब्लॉकेज की स्पीड को बढ़ा देती है। तो इनको भी हमें कंट्रोल करना होगा। ब्लड प्रेशर हमें 120 80 लाना है, शुगर को 100 एंड 140 लाना है, और तीन महीने की शुगर 6.5 से, इसको बोलते हैं ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन 6.5 से कम लाना है। स्मोकिंग टोबैको को बंद कर देना पड़ेगा, उसके संग अल्कोहल बंद करना पड़ेगा, और ओबिसिटी मोटापा कम करना पड़ेगा। वजन ज़्यादा होगा तो हार्ट अटैक होने के चांस ज़्यादा हो जाएँगे, ब्लॉकेज बढ़ेंगे। और स्ट्रेस तो ये सबसे बड़ा मास्टर है, इन छह गुणों लोगों का लीडर है स्ट्रेस। स्ट्रेस का मतलब है मेंटल वरी, एंग्जाइटी, गुस्सा, तकलीफ, डिप्रेशन, कोई भी तरह का स्ट्रेस आपके लाइफ में बढ़ेगा तो आप जानते हैं स्ट्रेस के संग संग बीपी बढ़ती है, शुगर बढ़ती है, स्मोकिंग बढ़ता है, अल्कोहल बढ़ता है, खाने की कंट्रोल ख़त्म होती है। तो इन छहों का लीडर है स्ट्रेस। और पीछे पता चला स्ट्रेस की वजह से cholesterol भी बढ़ती है, ट्राइग्लिसराइड भी बढ़ती है, एचडीएल भी कम होती है।
तो आज सबसे बड़ा फैक्टर होके उभरा है स्ट्रेस। स्ट्रेस अगर हार्ट की बीमारी का कोई मुझे बोले नंबर वन रीज़न, तो मैं बोलूँगा तनाव। दूसरा रीज़न cholesterol ट्राइग्लिसराइड, उसके बाद ब्लड प्रेशर, शुगर, स्मोकिंग, ये सारे हैं। तो हार्ट की बीमारी का थोड़ा थोड़ा आपको पता चल रहा है किस वजह से हार्ट की बीमारी होती है। ये सारे कारण है जो ब्लॉकेज को बनाने में मदद करती है। अब चार लोग ऐसे आपको मैं बताना चाहता हूं जो ब्लॉकेज को रोकने के लिए तैयार है। वो चार कौन कौन है एक बार समझते हैं। चार लोग और हैं जो बोलते हैं हम ब्लॉकेज को रोकना चाहते हैं, तेरह, चौदह, पंद्रह और सोलह। ये चार कौन है? पहला नंबर है योगा। योगा बोलता है मैं हार्ट की बीमारी को रोक सकता हूं, ब्लॉकेज को होने नहीं देंगे, इसको रोक देते हैं तो हार्ट अटैक को रोकने का काम करता है। एक है फाइबर। फाइबर होता है फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में, ये ब्लॉकेज को रोकने का काम करता है। और एक है एंटीऑक्सीडेंट, आजकल सबने सुना होगा एंटीऑक्सीडेंट, ये जो है ये भी ब्लॉकेज बनाने का काम करता है और ये एंटीऑक्सीडेंट ब्लॉकेज को रोकने का काम करता है। याद रखिएगा एंटीऑक्सीडेंट अगर आप लेंगे तो ब्लॉकेज रुकेगा। और एंटीऑक्सीडेंट मिलता कहाँ? फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में। आपने सुना होगा vitamin A, vitamin C, vitamin E, ये तीन मेन एंटीऑक्सीडेंट है। बाकी selenium, cobalt, manganese, zinc, copper, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स माने जाते हैं, ये भी ब्लॉकेज रोकने का काम करता है। और लास्ट जो ब्लॉकेज रोकने का काम करता है वो है एक्सरसाइज, और जिसमें सबसे जो बड़ी चीज़ है वो है वॉकिंग। हार्ट के पेशेंट अगर वॉकिंग करेंगे तो उसको हार्ट अटैक के चांस बहुत कम हो जाएंगे। तो अब आपके पास ये सारे सोलह रीजंस हो गए जिनके वजह से ब्लॉकेज होता है। छः तो cholesterol और उसके ख़ानदान वाले हैं, छः गुंडे हैं और चार लोग हैं जो मान लेते पुलिस वाले हैं या सेविंग वाले हैं, ये आपको बचाने की कोशिश करते हैं। तो हमें करना क्या है, हार्ट के बीमार लोगों को करना क्या है? बहुत सिंपल सी बात है, इन चार को बढ़ावा दो, हर दिन योगा करो, फ्रूट्स वेजिटेबल ज़्यादा खाओ, एक्सरसाइज हर दिन करो, पैंतीस मिनट पैदल चलो, इनको कंट्रोल करो और इनकी सप्लाई बाहर से बंद कर दो। आपको समझ आ रहा है कितनी सिंपल सी बात हो गई। हार्ट की बीमारी को सॉल्व करना कोई बड़ी बात नहीं है, हार्ट की बीमारी के जड़ तक पहुंचना होगा। तो एक बार बताइए, अब आपको कभी कोई हार्ट का मरीज मिल जाए, उसको सिखा पाएंगे कुछ? क्या सिखाना है उनको? बोलना है देखिए एक एक करके, cholesterol को 130 लाइए और खाने में सारे non veg food, animal food बंद कीजिए। दूध लेना है तो दूध का मलाई निकाल दीजिए, उससे सब सामान बना सकते हैं। और अगर इसके बाद भी cholesterol हाई है तो आपका जेनेटिक केस है, याद रखिएगा, इन सच केस आपको cholesterol कम करने की दवाई भी लेनी होगी। ट्राइग्लिसराइड के लिए क्या करना है ना, कोई भी तरह का तेल का सप्लाई बाहर से बंद, और जितने नट्स हैं और सीड्स हैं, जैसे अलसी की सीड है या खरबूजे की सीड है, वो भी पूरा फैट से भरा होता है, तो वो सप्लाई बाहर से बंद करना पड़ेगा। और इसके बाद अगर हमारे, और खाने का सारा ज़ीरो oil खाना, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद भी ज़रूरत हो तो दवाई लेके cholesterol के संग ट्राइग्लिसराइड को भी कम करना पड़ेगा और इसको 100 से कम रखना है। एचडीएल बढ़ाना है, उसके लिए वॉकिंग करना है और उसके लिए योगा करना है, उसके लिए ग्रीन वेजिटेबल खाना है और उसके लिए तनाव कम करना है। और उसके संग ब्लड प्रेशर कंट्रोल करो, शुगर कंट्रोल करो और स्मोकिंग और टोबैको बंद करो, अल्कोहल बंद करो, मोटापा कम करो, स्ट्रेस को कम करो और इन सबको बढ़ावा देना है। तो याद रखिएगा, हार्ट की बीमारी का सोल्यूशन आपके पास है, कार्डियोलॉजिस्ट के पास नहीं है। आप कर सकते हैं ये सारा काम, और अगर आप कर सकते हैं तो ये बाईपास सर्जरी, एंजियोप्लास्टी जो आज हॉस्पिटल वाले एक दंगा फसाद बना के रखे कि नहीं नहीं आपका बहुत सीरियस केस है। अरे सीरियस केस हुआ क्यों? ये सारे रीजंस है सर, इसके वजह से हुआ, तो इनको क्यों नहीं आप सिखा के देते हो? तो मेरे संग एक प्रॉब्लम है कार्डियोलॉजिस्ट लोगों की, वो ये बताना नहीं चाहते हैं। मेरे को लगता है ये बताना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ये सारी बात को समझेंगे और इसको अपने लाइफ में लागू करेंगे तो हार्ट अटैक होना बहुत मुश्किल है और आपकी बीमारी रिवर्स होगी, तो कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है।